चलको सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत शुक्रिया प्लीज बेल बटन भी जरूर प्रस कीजिए ताकि आपको अपडेट आती रहे कि मैंने नई रेसिपी कब बैठ गी अभी वज़े में होगे तो आज की रेसिपी है अलोगी सब्जी की हम बनाएंगे बिल्कुल आलो की सब्जी जो कि आप बना सकते हैं बिना लसन्द के और प्याज की होगी हम सेंदा नमक के साथ बनाएंगे तो बड़ी सिंपल रेसिपी है आप जनली जब भी आलो की सब्जी वरत के लिए या यह यूं भी बनाई जाती लोग आलो उबले विस्तिमाल करते हैं लेकिन जड़त सब्जी बनाँगे घंशे अलो के साथ इससी सब्जी और अच्छी बनेगे के साथ आलो गलेंगे तो रची बनेगी आज चार आलू लें इस तरीके से छोटी टुकडों में काट लें दोस्तों सब्जी को मैं बनाओंगे देशी घी में आप तेल भी इस्तमाल कर सकती है खुब सरा पानी चीवेगा चार कप के करीब हिंग चाहिए होगी दोस्तों सेंधा नमक है क्योंकि व्रत में सेंधा नमक सेंधा नमक का इस्तिमाल करें साथ में में चाहिए तेज पत्ता और लॉंग आप दो तेज पत्ते दो से चार लॉंग ले सुखे मसाल में आमचूर पाउडर जो की बहुत अच्छा रहता है जीरा चाहिए हल्दी मेर्च और धन्या पाउडर चाहिए अगर आप रत में हल् कर सकती हैं राकि रिक्रेश पीस्माल को डाले ती के सांथिसे हम इस्ताइं करेंगी मसाला बनाने के लिए तो सब्सी चुंके जल्दी बनाएंगा और प्र düny स्टाइच को करंगी मैं चुक कर दो आए एक टेबल स्पून देशी घी इसमें तेज पता लॉंग एड कर रही है दो से तीन लॉंग के टुकड़े हैं और साथ में दो तेज पते आप चाहें तो इन्हें वाइड कर सकती है नहीं तो इससे खुश्पू अच्छी आएगी अब मैंने इसमें सभी टमाटर पेस्ट को टीस्पून ड्राय मैंगो पाउडर यानिके आम चूर का पाउडर हल्दी एड करेंगे आधा टीपून के करीब अगरा आप हल्दी नहीं खाती पुरत में तो वाइड करें दो टीस्पून मैं इसमें लालमिच पाउडर एड करूंगे आप अपने टेस्ट के एकॉर्णिंग लालमिच आट कर सकती है साथ इसमें धनिया पाउडर हम एक टेबल स्पून आइड करेंगे जो कि सबजी में बहुत अच्छ है टेक्स्टल देगा खुश्पू भी देगा अच्छे दोस्तों मिक्स करेंगे और इसे हम पका लेंगे दो मिनट सिर्फ दो मिनट में टमाटर अच्छे से पक जाएंगे क्योंकि आज बिल्कुल तेज़ है तो देखिए टमाटर बहुत अच्छे से कूक हो चुके है तो टमाटर के मसाले में बैट कीजिए आलू जो में काटकर रखे वे थे इन्हें अच्छे से मिक्स करें और अच्छे से आलू को तीन से चार मिनट भूनेंगे पानी आट करने से पहले ताकि सबसी बहुत ही अच्छी बने काने में अब हम सबसी में पानी आट करेंगे आप इसमें चार कप पानी आट करें अच्छे से मिक्स करें और कुकर कर डखकन लगा दें प्रेशर कुकर की ले हम शुरू के दो से तीन मिनट तक तेंज आज पर कुक करेंगे आलू की सब्सी को ताकि बहुत अच्छे से विसल आ जाएं जब एक से दो सीटी यानि विसल आ जाएंगी प्रेशर आ जाएगा तो आप गैस को कम करके तस मिनट तक आलू को अच्छे से गलने तक पकाएं उसे तीन प्रेशर आने के बाद मैंने आज को कम कर दिया है दस मिनट बाद दोस्तों गैस को बन करेंगे और प्रेशर कुकर का प्रेशर रिलीज करके हम ढ़कान अटाकर चेक करेंगे तो देखिए सबजी अच्छे से मिक्स करें आपको एक तो आलू के पीसी लिए को इस तर ग्रेवी बहुत अच्छी गाड़ी और अच्छी टेस्टी हो जाए। अगर आप उबले आलू से हमेशा सब्सक्राइब कर देखें बहुत अच्छी बनेगी तो यह मुझे उम्हेदा दोस्तों आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी आप इसे जरूर बनाएंगी अगली बार नई रेसिपी के साथ मैं आप से फिर मेलूंगी तब तक अपना ख्य प्रफाल रखें और मेरा चनल कोकवित मॉनिका जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें आपका पहुत बहुत शुक्रिया